कॉनर और माइकल चैंडलर की फाइट कैंसिल होने के बाद जिन लोगों को ऐसा लगा कि ये जून का मंथ अब और बुरा नहीं हो सकता, तो उनके लिए एक सरप्राइज है कि रिसेंटली मल्टीपल फाइट्स कैंसिल हो चुकी हैं, जिससे ये मंथ और भी बुरा बन चुका है। तो middle weight fighter Khamzat Chimaev ने एक और बार फाइट से पुल आउट कर लिया है, जहां पर अगेन वो बीमार हो चुका है और इस बार वो काफी सीरियसली बीमार है, जिसके चलते जो उसकी Robert Whittaker के साथ नेक्स्ट वीक में फाइट होने वाली थी वो फाइट अब कैंसिल हो चुकी है। तो इसके चलते Robert Whittaker की फाइट होने वाली है Ikram Aliskerov के साथ, जहां पर Ikram Aliskerov को बहुत ही ह्यूज अपॉर्चुनिटी मिल रही है, उसे काफी बड़ा जंप मिला है, जहां पर I don't think so कि Ikram Aliskerov अभी रैंक भी है, बट वो अब फाइट करने वाला है Robert Whittaker के साथ, जिसका रैंक अगर हम देखें तो वो है अभी नंबर थ्री पे। ऑल्सो इसी के साथ 303 का main event तो कैंसिल हुआ, बट को मेन इवेंट भी कैंसिल हो चुका है, जहां पर jamahal Hill भी इंजर्ड हो चुका है, उसने भी फाइट से पुल आउट कर लिया है और अब एक न्यू को मेन इवेंट फाइट बन चुकी है, क्योंकि अब को मेन इवेंट की फाइट होने वाली है featherweight division fighters Brian Ortega versus Diego Lopes के बीच में। तो Diego Lopes को भी अब काफी ह्यूज अपॉर्चुनिटी मिली है, जहां पर वो अभी नंबर 14 रैंक पर है, बट वो फाइट कर रहा है Brian Ortega के साथ, जो अभी नंबर थ्री रैंक पे है। अब क्योंकि jamahal hill injured हो चुका है, तो जो उसकी कोमेन में फाइट होने वाली थी कार्लोस अल्बर्ग के साथ, उस फाइट को डिमोट कर दिया है, जहां पर अब कार्लोस अल्बर्ग की फाइट होने वाली है एंथनी स्मिथ के साथ। अब ये वीडियो का मेनली पर्पस है कि मैं khamzat chimaev के बारे में बात करूं, क्योंकि गाइस khamzat chimaev को लेकर चल क्या रहा है। ये फाइटर 10 दिन में दो बार, तीन मंथ्स में तीन बार फाइट करने से अब ऐसा फाइटर बन चुका है जिसने चार सालों में सिर्फ चार बार फाइट की है। कहां पर khamzat chimaev का एम था कि वो तीन बेल्ट्स को विन करेगा, बट अब ऐसा लग रहा है कि khamzat chimaev की जो एक्चुअल फाइट है वो है उसके इम्यून सिस्टम से। khamzat chimaev एक वॉरियर है जिसके पास एक वॉरियर हार्ट है, बट उसका इम्यून सिस्टम कंप्लीटली डिफरेंट है, जहां पर khamzat chimaev एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार भी नहीं, बल्कि पांच बार फाइट से पुल आउट कर चुका है। अकेले ही वो तीन बार Leon Edwards की फाइट से पुल आउट कर चुका है, जहां पर उसके बाद वो नेट डियाज की फाइट से पुल आउट किया क्योंकि वो वेट को नहीं बना पाया। और अब रिसेंटली चार सालों में चार बार फाइट करने के बाद एंड ऑल्सो कमारू उस्मान की फाइट करने के बाद khamzat chimaev ने प्रॉपर टाइम ऑफ लिया था, बट अब रिसेंटली वो Robert Whittaker की फाइट से भी बाहर हो चुका है। तो I am really not sure कि khamzat chimaev का इंटरनल सिस्टम कैसा है। जब khamzat chimaev ट्रेनिंग कैंप करता है, I mean training camp भी छोड़ो, ओवरऑल जब khamzat chimaev ट्रेन भी नहीं करता है, तो ये चीज स्टडी करनी पड़ेगी कि khamzat chimaev की एक्चुअली में डाइट क्या है। इस चीज को लेकर मुझे लगता है khamzat chimaev को बहुत ही ज्यादा सीरियस होना पड़ेगा, क्योंकि एक टाइम पर khamzat chimaev को सारे लोग मॉन्स्टर समझते थे, वो एक ऐसा फाइटर बन रहा था जिसे कोई भी नहीं रोक सकता। वो स्टिल अभी अनडिफीटेड है, don't get me wrong, but अब जिस वे से उसका इम्यून सिस्टम चलता है या फिर उसकी लास्ट फाइट देख लो, तो khamzat chimaev को अब लेकर काफी ज्यादा डाउट्स बन रहे हैं। अब जिस वे से पहले khamzat chimaev फाइट करता था, टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं उसका फैन था, मैं उसके फाइटिंग स्टाइल का फैन था और वो मेरी फेवरेट फाइटर्स टू वॉच की लिस्ट में आ चुका था। बट यहाँ पर मुझे भी ऑनेस्ट होना पड़ेगा क्योंकि जो पहले khamzat chimaev था वो अब khamzat chimaev नहीं रहा है। हमजात का केस बहुत ही यूनिक केस है जहां पर UFC और dana white ने पूरी ट्राई की khamzat chimaev को पुश करने की, वो उसे बड़ी फाइट्स देने लग पड़े। इनफैक्ट जो उसे अभी Robert Whittaker की फाइट मिली थी वो भी अगर हम देखें तो वो एक्चुअली में डिजर्व नहीं करता था, क्योंकि khamzat chimaev ने मिडिल वेट डिवीजन के किसी भी टॉप टेन रैंक फाइटर के साथ फाइट नहीं की थी। बट UFC उसे पूरा प्रमोट करना चाहती थी। आई I mean mean, लोग पसंद करते थे उसकी फाइट्स को देखना, जिस वे से वो अपने ओपोनेंट्स को रैक डॉल करता था वो सब कुछ देखने में मजा आता था। बट अब जैसे मैंने पहले कहा, यहां पर हमें ऑनेस्ट होना पड़ेगा और अब मुझे नहीं लगता कि khamzat chimaev इतनी ज्यादा प्रमोशन डिजर्व करता है। एक टाइम पर khamzat chimaev का यह कहना था कि वो थ्री डिवीजन का चैंपियन बनेगा, बट अब khamzat chimaev की कंडीशन देखकर वेल्टरवेट डिवीजन तो तुम भूल ही जाओ, क्योंकि अगर khamzat chimaev 170 पाउंड्स के आसपास भी आया तो I am not sure कि उसकी हेल्थ को क्या होने वाला है। वेल्टरवेट डिवीजन तो छोड़ दो, बट अब ऐसा लग रहा है कि khamzat chimaev middleweight division के लिए भी वेट को कट नहीं कर पा रहा है। रिसेंटली उसकी फोटोज आई थी कि khamzat chimaev ने बल्क कर लिया है, वो काफी स्ट्रॉन्ग लग रहा है। But I think Khamzat Chimaev का सिस्टम बाकी लोगों से कंप्लीट ऑपोजिट चलता है, जहां पर उसकी बॉडी एक्सेप्ट ही नहीं करती है कि khamzat chimaev वेट को लूज करे। तो अब तो मुझे लगता है कि वो मिडिल वेट डिवीजन को भी भूल जाए, वो डायरेक्टली बिना किसी वेट को लूज किए लाइट हैवी वेट डिवीजन में फाइट किया करे। मुझे लगता है कि khamzat chimaev को चाहिए कि वो कोबी कविंगटन वाली अप्रोच को अपनाए, जिधर अगर उसे स्टिल फाइट करनी है मिडिल वेट डिवीजन में तो फिर अपने ट्रेनिंग कैंप से पहले उसे जरा भी वेट को गेन नहीं करना है, उसे अपने वेट को मेंटेन रखना है, अपनी प्रॉपर डाइट रखनी है, ताकि जब वो ट्रेनिंग कैंप करे और अपने वेट को एक्चुअली में लूज करने लग पड़े तो उसे ज्यादा वेट को लूज ना करना पड़े। सेकंड ऑप्शन जैसे मैंने कहा हमेशा रहने वाला है कि वो directly light heavy weight division में फाइट करे, जहां पर ऑब्वियसली बाकी फाइटर्स के कंपैरिजन में उसका साइज काफी छोटा रहेगा, बट एटलीस्ट उसकी जो इंटरनल हेल्थ है वो ठीक रहेगी। अब कुछ लोगों को ये लग रहा होगा कि मैं काफी बोल रहा हूँ, बट गाइस जैसे मैंने पहले कहा khamzat chimaev मेरा one of the favourite fighters में से एक बन चुका था, जिसकी फाइट्स देखने को मैं काफी इंजॉय करता था, तो मेरा यहाँ पर सैड होना बनता है। चार सालों से हमजात ने सिर्फ चार बार फाइट की है और इसकी लास्ट फाइट भी इतनी अच्छी नहीं गई थी। तो ओवरऑल इस जून के मंथ ने काफी फैंस को अपसेट किया है, जहां पर कॉनर इंजर्ड हो गया तो माइकल चैंडलर और कॉनर की फाइट कैंसिल होगी, फिर jamahal hill injured हो गया तो UFC 303 की को main event भी कैंसिल होगी, और जो नेक्स्ट वीक बहुत बड़ी फाइट होनी थी यानी कि khamzat chimaev और Robert Whittaker की, वहां पर khamzat chimaev एक बार फिर से सिक हो चुका है, जिसकी वजह से ये फाइट भी कैंसिल हो गई। तो overall what do you guys think about this, do let me know in the comments, क्योंकि मैं तो काफी अपसेट हूं, but what about you guys. So that's it, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर तुम्हें वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।